विश्वकी समरस्ता, विश्वकी कल्यान और शांतिकी स्थापना का संदेश एक बार फिर से गुंजाय मान होता हुआ कुछ तो है, कुछ तो खास है इस रास्ट में जो परब्रम्ह परमात्मा को अपनी गोद में आकर्शित कर लेता है कुछ तो खास है इस अयोध्या धाम में जो निरगुण निराकार परब्रम्ह को सगुण साकार बना देता है कुछ तो खास है इस रास्ट की धूल में, इस रास्ट के अन्न में जो मा कौशिल्ला के गर्भ में उस राम को उत्पन कर देता है पुत्र के रूप में और उनकी गोद में पुत्र के रूप में परब्रम को खिलने पर विवश कर देता है। स्वागत कीजिये भगवान शीराम का इस नए अवतार में आज के इस अलोकिक दिव्य द्वादशी के तिथि में जब कूर्म अवतार का दिन आज भगवान शीराम ने एक बार फिर से अवतार लिया भराधाम अयोध्याधाम सर्यू सब कुछ प्रसंद आनंदिग यहाँ पर पहुचे हुए संत समाज का, आम जन का, जनता जनारदन का, विशिष्ट अकितियों का आज अयुध्याधाम में भगवान शिरी राम के मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा कारिक्रम इस माइने में भी विलक्षन है क्योंकि समूची भारत की सारी परंपरा, सभी धर्म, संप्रदाय, मत, पंथ, सबका यहाँ पर संबिलन हुआ है एक यहाँ पर ऐसा समागम हुआ है जो सनातन संस्कृती के शास्वत स्वरूप को सापित करता है यहाँ पर शैव, वैशलो, शाक्त, पत्य, गडपत्य, सिख, बाओध, जैन, दशानन, संकर, रामानुजाचार संप्रदाय, निंबारका संप्रदाय, विश्रुनामी संप्रदाय, रामसनेही संप्रदाय पंथों में घीसा पंथ, गरीब दासी, गौडिया, कबीर पंथी, वालमीक पंथी, धार्मिक संगठनों में अनेकानेक, विश्व कल्यान में लगे हुए, भारत दिर्मान में लगे हुए, संगठनों के प्रत्निधी, महिमा समाज, अकाली, निरंकारी, नामधारी, राधा आगम हुआ है आज उनका यहां पर संगम हुआ है और पूरी दुनिया चकित रूप में देख रही है कि किस तरीके से वैविध्य में एकता का प्रमाड विविद्यता में एकता का प्रमाड बहुरंगी सतरंगी विविद्यरंगी संस्कृति का आज यहां पर संभिलन हुआ है और पूरी दुनिया उल्लासित है संभोता इसलिए कहा गया है कि मैं एक बिंदू परिपूर सिंधू यह मेरा हिंदू समाज मेरा इसका संबंध अमर मैं व्यक्ति और यहा है समाज इससे मैंने पाया तन्मन इससे मैंने पाया जीवन मेरा तो बसकर तब यही सब कुछ कर दू इसको अरपन मैं तो समाज की थाती हूँ मैं तो समाज का सेवक हूँ मैं तो समश्ट के लिए व्यश्ट का कर सकता बलिदान अभय हिंदू तनमन हिंदू जीवन रग रग हिंदू मेरा परिचे तो निश्चित तोर से एक जो हमारी सनातन संस्कृती का प्रतीक है वो आज पूरी दुनिया देख रही है इस परम अजुध्याधाम से वर्षों की तपस्या पूर्ण हुई इस राष्ट की कई वर्षों की तपस्या पूर्ण हुई है उन संतों की जो लगातार भगवान शीराम के लिए अपना सर्वस्व बलिदान करते रहे तपस्वा पूर्ण हुई है स्वयम प्रधान मंत्री की जो लगातार पिछले 11 दुनों से विशेस उपवास अनुष्ठान में है उनकी प्रतिक्जा पूर्ण ही क्योंकि विशेस्त और परशीरंगम और स्री रामेश्वनम से खुद भगवान शीराम के लिए उपहार लेकर के आए और उपहार तो समस्त देश से यहाँ पर पहुच रहे हैं कोई रामलला के लिए भोग ने च्छावर कर रहा है तो कोई उनके पोशाक तयार कर रहा है कोई उनके लिए हीरे जवारात भेज रहा है तो जनकपुर और मिथिला वाले भार भेज रहे हैं उस भार में सोना है चांदी है भाव है भंगिमा है प्यार है दुलार है संसकार है तभी तो भगवान श्री राम सब के हैं सरवत्र हैं और इसलिए शायद ही कोई ऐसा राज्य हो इस राश्ट्र का जिसने भारत भूमवि में अयोध्या धाम में भगवान श्री राम के नब्ध और भव्य मंदिर के निर्माण में अपना योगदान न दिया हो यहां पर पत्थर आते हैं राजस्थान से कारीगरी अह होती है तमिल नारुड से पच्ची कारी होती है उड प्रधान मंद्री मोदी स्वयम प्रतिष्ठित करते हैं भगवान श्री राम को चेतन सो रूप में सभी के लिए क्योंकि भगवान श्री राम सब के हैं सर्वत्र है और वही आहवान उन्होंने किया है वह आहवान है कि भक्ति मुक्ति साधकम भारतम धर्म कर्म नैश्ठिक भारतम, रीति, नीति, संस्कृतम भारतम, शस्त्र, शास्त्र, धारकम भारतम, शक्ति,